प्रदान मंत्री जी की पेड़ा और उनके उनकमपा से बैश्विक हमारी करोना को पूरी तरह समाप्त करने के उद्देशे से 18 प्लस वो भी वैक्सिनेशन का कारिक्रम आज प्रारम्भ हुआ है उत्तर प्रदेश में 45 प्लस के लिए 2500 केंद्र आज वैक्सिनेशन के स्तीसे चर्ण में प्रारम्भ हुए हैं जहां वैक्सिनेशन का कारिक्रम सफलता पुर्वग प्रारम्भ हो चुका है और प्रदेश में हम लोगों ने आज से अठारा प्लस से जुड़े हुए लोगों के वैक्सिनेशन के कारिक्रम को भी प्रारम्भ कर दिया है पहले चर्ण में हम लोग क्योंकि नया सौप्टिवेर इसके लिए बनाया गया है और नय सौप्टिवेर के लिए उसके ट्रायल के साथ ही अठारा प्लस के जिन यूथ को आज वैक्सिन देना है इसमें हम लोगों ने उन साज जन्पदों को लिया है जहां पे पॉजिटिविटी रेट और एक्टिव केस सरवाधिक हैं लकनो, प्रियागराज, वारनासी, गोरकपूर, बरेली, कानपूर और मेरट इन साथ जन्पदों में आज हम लोग 85 केंद्र 18 प्लस के लिए अलग से बनाए हुए है अगले पांस दिन तक इन साथ केंद्रों में हम लोग वैक्सिनेशन का करेंगे इन साथ जन्पदों में 85 सेंटर पर 18 प्लस से जुड़ेवे लोगों को भी हम वैक्सिन देंगे इसके बाद प्रतेग जन्पद में 45 प्लस को भी और 18 प्लस को भी 18 से 44 के बीच के सभी नागरिकों को मुप्त में वैक्सिन देने की विवस्ता राज्य सरकार ने बनाई है और 45 वर्ष से उपरवालों को सभी नागरिकों को भारत सरकार मुप्त में वैक्सिन उपलब्द करा रही है यह सभी केंद्र हम लोग राज्य के अंदर प्रारम्ब करेंगे आज 45 प्लस से उपरवालों के लिए 2500 केंद्रों में वैक्सिनेशन के तीश्य चंड का कारिकरम प्रारम्ब हुआ है और 18 प्लस के लिए हम लोगों ने आज 7 जनपतों की 85 केंद्रों में वैक्सिनेशन का कारिकरम प्रारम्ब किया है ये सभी वेक्सिनेशन के कारिकरम निशुलक है और प्रते एक नाकरी को बिना भेदवाओ के वेक्सिन उपलब्द कराये जा रहा है ये करोना से बचाओ के लिए एक बहुत महत्वपून हत्यार है मेरी अपील है पुरे प्रदेश वासियों से कि केंद्र और प्रदेश सरकार हर संभो प्रियास कर रही है ये महामारी है और महामारी में बचाओ ही सरवत्तम उपाई हो सकता है अनामस्य ग्रूप से कोई घर के बाहर न निकले हाई रिस्क काटेगरी से जुड़े वे जो पाँच ऐसे ग्रूप हैं साड़ साल से उपर दस वर्स से छोटी उम्र के गर्वती महलाएं कम्यूमिनिटी के लोग या एक एक सेधिक बीमारियों से गर्सित लोग वे तो कता ही घर के बाहर न निकलेimar घर के अंदर भी मास्क का इस्तमाल जरूर करें सभी व्यापरियों से या जितने भी हमारे करोना वारियर से हैं करमचारी हैं स्वास्ते करमी हैं उनसे भी वराबर ये कहा जा रहा है उनको कलब्ध भी कराया गया है कोई मास्क और गलप्स का इस्तमाल जरूर करें, सेनिटाइजर अपने साथ में रखें, निगरानी समितियों को भी हम लोगों ने ग्राम पंचायतों में, मोहलों में भी इस सभी परकार के मामलों में निगरानी रखने के लिए बराबर जन्पत के इंतिक्रेटिट कोविट कं सेंटर में संबाद मना करके समय समय पर जानकारी देने के लिए एक द्योस्था बनाई हुई है, टेस्टिंग की संख्या, कॉंटेक्ट ट्रेसिंग को बढ़ाने और उसके बाद 100% टेस्टिंग की तरफ जा रहे हैं, इस समय प्रदेश में हम लोग प्रति दिन सभा दो ला इसमें सीमित पड़ रहे हैं, धैरे के साथ बचाओ करते वे, वैक्सीन के लिए जिन लोगों को केंदरों में बलाया जाए, मेरी अपील होगी, वे लोग ही केंदर में आएंगे, दूसरा हम लोगों ने इस बारे में प्यवस्ता की है, कि जिरो वेस्टेज हो, वेस्टेज के इस को हम नियुंतम स्तर पर लाने में सफल हुए हैं, लेकिन जिरो वेस्टेज के साथ, इसमें वेटिंग एरिया, कोविट प्रोटोकल का पालन करते हुए, आप्चरवेशन एरिया, वैक्सीन लगने के बाद, प्रते एक वेक्ति के लिए इस प्रकार का स्पेस दिया ज प्रयास है कि हर वेक्ति को हम वैक्सीन दे सके हैं, लेकिन हमें करोना के इस संक्रमन को भी रोकना, इसकी चेन को हर अस्तर पर ब्रेक करना है, इसमें जनता का बहुत बड़ा युगदान हो सकता है, तेंदर और प्रते सरकार अपने स्तर पर हर संभव प्रयास कर रही है, औ पचाओ का सरवत्तम उपाय है अगर उनमें कहीं इंफेक्शन आया भी तो माइल्ड रहा है उन्होंने रिकबरी जल्दी कर दी है जिन्होंने एक डोज भी लिया है तो भी अगर इंफेक्शन आया है तो रिकबरी में मदद मिली है लेकिन वैक्सीन लेने के बाद भी हमें मास का और दो गज की दूरी का पालन करना होगा इसमें हर उब्यक्ति के सयुक्स एक टीम वर्क इसमें काम करेगी तो सफलता प्राप्त होगी और करोना के खिलाब देश की लड़ाई में हम सब विजय होंगे उस सामविक्ता का टीम वर्क का परिचे सभी लोग दे रहे हैं जनता प्रकार के सामाजिक संगठन वे सभी लोग दे रहे हैं और मेरी अपील होगी कि सभी लोग मिलकर के करोना के खिलाब देश की लड़ाई में विजयी बनने की उरक्रसर हों वैक्सिनेशन के आज के सकारिक्रम को 18 प्लस के लिए भी प्रारंब करने के लिए आधने प्रधान वैक्सिन प्राप्त हुआ है जिन संस्ताओं ने हमें वैक्सिन हमने यत्दे भी एक करोड का ओडर किया था हमें वैक्सिन प्रारंब यहां पे 18 प्लस के लिए उपलब्द हो चुका है हम लोगों ने सीधे कंपनियों से खरीदा है बाकी 5 करोड का हम लोग ग्लोबल टेंड करने में सफल होंगे हर नागिर को शुरक्शा कबच वैक्सिनेशन के मात्यम से देंगे ही साथ इस लड़ाई को मजबूती के साथ तazed के साथ कंदे से कंधा मिलाकर के उत्तरप्रनिश्स का प्रते नागिरिक देगा वैक्सिनेशन के कारिक कर्म के लिए जिन लोगों ने आ करता हूँ, करोना वारियर्स और हमारे स्वास्तिकर में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सभी लोग उनका सम्मान करें और उनको हर परकार का संबल दें, दूसरा बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जिन लोगों ने अपने नस्दी की लोगों को खोया है, पूरी उसमें, इमा हमारी है, उनके प्रति हमारी संबेदना है, और राज्य सरकार और केंदर सरकार मिलकर के अधिक से दिक संसाधन जुटाने का प्रियास कर रही है, सभी लोगों का सहयोग इस पूरी अभ्यान में हमें चाहिए, और हम मजबूती से कह सकते हैं कि हर एक को सुरक्सा प्रदान करने का हम भर सक प्रियास करना है, धन्यवाद, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए, तो प्लीज लाइक करें, सुस्क्राइब करें और शेयर करें